हेलो एवरीवन, सो गाइज एक चीज़ जिसका इंतज़ार आप लोग बहुत समय से कर रहे थे गाइज, फाइनली वो notification आपके सामने है, आ चुका है SSC JE 2024 का notification. आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं बताने वाला हूं वन बाय वन करके, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है डेट। क्या डेट बदल गई है, क्या notification की लास्ट डेट बढ़ गई है, वो सारे इन्फॉर्मेशन, साथ ही साथ कौन कौन से बच्चे इनके हर एक एक पोस्ट पे एलिजिबल हैं, एलिजिबिलिटी पोस्ट वाइज बताऊंगा। साथ ही साथ Exam Pattern के बारे में कि इस बार का एग्जामिनेशन कैसा होना है, सीबीटी 1 2 कैसे होंगे, साथ ही साथ नंबर ऑफ वैकेंसीज की। चलिए वन बाय वन करके स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। notification गाइज आपको रिलीज कर दिया गया है, आपने ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जाके देख सकते हैं। यहाँ पे date of submission of online application जो यहाँ पे दी गई है, आप देख सकते हो। यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट जो दी गई है गाइज 28/3/2024 से 18/4/2024। यहाँ पे notification 28 तारीख को निकाला जा रहा है और आज से फॉर्म फिलिंग की स्टार्टिंग डेट है और 18/4 तक है। यहाँ पे देख सकते हो last date and time for receipt of online application 18/4 है। Last date and time for making online payment is 19/4। एक दिन का समय दिया है, कई बार पेमेंट फेल होते हैं बच्चों के, इसलिए यहाँ पे date of window for application for correction, correction के लिए यहाँ पे एक छोटा सा विंडो ओपन कर रहे हैं इस बार ये लोग 22/4/2024 से लेकर 23/4, एक दिन का आपको समय दिया जा रहा है। साथ ही साथ tentative schedule of computer based. अब देखो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो होना है, अब बहुत सारे बच्चे सोचेंगे कि सर सीबीटी 1 यानी पेपर 1 की डेट तो वही दी हुई है, चेंज नहीं हुई है। और कुछ बच्चे ऐसा सोचेंगे सर टेंटेटिव लिखा हुआ है। टेंटेटिव भाई हर साल लिखा होता है, इलेक्शन होंगे नहीं होंगे इस चक्कर में आप अपने एग्जामिनेशन के डेट का जो ख्याल अपने दिमाग में बना रहे होगे कि सर पोस्टपोन हो सकती है, अभी बिल्कुल भी ऐसा डाउट नहीं। पहले भी वीडियो बनाया उसमें भी मैंने बोला है कि हद से हद होता भी है तो 20 दिन 22 दिन का, उससे क्या फ़र्क पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे अभी आपको यही डेट आपके एग्जामिनेशन की डेट माननी है जो कि यहाँ पे दिया हुआ है 4/6/2024 से लेकर 6/6/2024 के बीच में ये आपके एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए जाएंगे जून में। Tentative schedule of CBT two, CBT two का भी ये लोग नोटिफाई करेंगे जो कि इसमें दिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं गाइज, कौन कौन सी पोस्ट पार्टिसिपेट कर रही है इसमें। एक तो बीआरओ, बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसीज होती हैं बीआरओ में, जिसमें JE सिविल की भी है, इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की भी पोस्ट है। इसमें एलिजिबिलिटी में degree in civil engineering from a recognise institute और यूनिवर्सिटी, 3 ईयर डिप्लोमा और डिप्लोमा वालों को 2 ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए होता है, ये आपको पता है। यहाँ पे डिग्री, जिन्होंने डिग्री हासिल की है वो एलिजिबल हैं, ऑल इंडिया में कहीं से भी आपने बीटेक किया होगा। और सिविल वाले बच्चों के लिए यहाँ पे साथ ही साथ डिप्लोमा वाले बच्चों के लिए 2 वर्षों का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड होता है। यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट्स अलाउड नहीं होती है। यहाँ पे Age का क्राइटेरिया 30 वर्षों तक रखा जाता है। उसी तरीके से इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल वालों के लिए भी है, यहाँ पे देख सकते हो। आगे बढ़ते हैं, मूविंग टू the next. यहाँ पे Brahmaputra board ministry of Jal Shakti में भी यहाँ पे सिविल इंजीनियर्स के लिए यहाँ पे पोस्ट है। 3 year diploma in civil engineering लिखा है। इसको देख के कई बार बीटेक वाले बच्चे सोच लेते हैं कि सर यहाँ बीटेक वाले बच्चे एलिजिबल नहीं क्या? 100% एलिजिबल हैं, बीटेक वाले भी एलिजिबल हैं, डिप्लोमा वाले भी एलिजिबल हैं। यहाँ पे 30 वर्षों का Age का क्राइटेरिया है। यहाँ पे साथ ही साथ सेंट्रल वाटर कमीशन सीडब्ल्यूसी में JE में मैकेनिकल सिविल, यहाँ पे बैचलर डिग्री इन डिप्लोमा लिखा हुआ है, डिग्री और डिप्लोमा इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग यहाँ पे क्लियरली मेंशन है, और यहाँ पे degree and diploma in civil engineering यहाँ पे क्लियरली मेंशन है। Age का क्राइटेरिया यहाँ पे तीस वर्षों का है गाइज। आगे बढ़ते हैं इसके बाद सीपीडब्ल्यूडी सबका चहेता डिपार्टमेंट, इसमें इलेक्ट्रिकल सिविल यहाँ पे डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल क्लियरली मेंशन है। इसमें मैकेनिकल वाले बच्चों को भी एलिजिबल करते हैं लोग। यहाँ पे JE इलेक्ट्रिकल की पोस्ट इस तरीके से मेंशन करते हैं, लेकिन हर बार का यही है, इसी तरीके से नोटिफिकेशन इनके आते हैं। बत्तीस वर्षों का यहाँ पे Age का क्राइटेरिया और सिविल वालों के लिए डिप्लोमा इन सिविल, यहाँ डिग्री वाले बच्चे भी एलिजिबल होते हैं, जितने भी बच्चों ने बीटेक किया है वो एलिजिबल होते हैं। यहाँ पे बात करते हैं central water and power research station की, यहाँ पे JE इलेक्ट्रिकल और JE सिविल की यहाँ पे पोस्ट है। इसमें भी 30 वर्षों का यहाँ पे Age का क्राइटेरिया है। Diploma in electrical engineering from recognise institute, diploma in civil engineering from recognise institute, यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको क्लियरली मेंशन्ड है। साथ ही साथ DGQA naval ministry of defence की पोस्ट जो है यहाँ पे JE में यहाँ पे मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल वाले बच्चों के लिए यहाँ पे अवेलेबल है। डिग्री मैकेनिकल से मांगा है, तीन वर्षों का डिप्लोमा और साथ साथ में दो वर्षों का एक्सपीरियंस मांगा गया है। उसी तरीके से डिग्री इलेक्ट्रिकल में और साथ ही साथ डिप्लोमा है तो उसके साथ साथ दो वर्षों का एक्सपीरियंस मांगा गया है। मैक्सिमम Age का क्राइटेरिया यहाँ भी तीस वर्षों का ही है। आगे बढ़ते हैं गाइज, यहाँ पे फरक्का बैराज में भी यहाँ पे वैकेंसीज हैं और साथ ही साथ इसमें जो कि मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंतर्गत आता है, यहाँ पे JE इलेक्ट्रिकल और JE सिविल की वैकेंसी है। यहाँ पे भी डिप्लोमा और डिग्री वाले दोनों ही एलिजिबल होंगे। Age का क्राइटेरिया तीस वर्षों का आपको देखने को मिलेगा यहाँ भी। आगे बढ़ते हैं गाइज मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज पे, एमईएस पे यहाँ पे JE सिविल इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल, यहाँ पे पोस्ट की बात करूँ तो तीस वर्षों का क्राइटेरिया है। एमईएस बहुत सारे बच्चों की ड्रीम जॉब होती है। यहाँ पे भी देखो दो वर्षों का एक्सपीरियंस डिप्लोमा वालों को चाहिए होता है, डिग्री वालों के लिए एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। डिग्री सिविल इंजीनियरिंग जितने भी एलिजिबल हैं, साथ ही साथ डिप्लोमा वाले बच्चों के लिए दो वर्षों का एक्सपीरियंस। उसी तरीके से इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल वाले बच्चों के लिए भी यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हो कि three year diploma electrical mechanical में चाहिए और उसके साथ साथ दो वर्षों का एक्सपीरियंस चाहिए। तो एक्सपीरियंस का क्राइटेरिया जुड़ा हुआ है। साथ साथ में एनटीआरओ में भी वैकेंसी है सिविल की, देख सकते हैं डिप्लोमा डिग्री यहाँ पे एलिजिबल है, डिप्लोमा लिखा हुआ है, तीस वर्षों का यहाँ पे क्राइटेरिया है मैक्सिमम Age का। और मैक्सिमम Age जिनकी निकल रही होगी ना, ये मत सोचना कि सर Age निकल गई तो क्या आप कुछ हो सकता है, कंसेशन भी मिलता है Age में अगर आपकी कैटेगरी वाइज आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग, कैटेगरी के रिलैक्सेशन भी मिलते हैं यहाँ पे। वैकेंसीज की बात करते हैं गाइज, यहाँ पे देख सकते हो सबसे पहले मैं बात करूंगा बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की, जिसमें एससी के लिए छिहत्तर, छत्तीस पोस्ट है, एसटी के लिए 136 पोस्ट हैं, ओबीसी के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए 48, अनरिजर्व के लिए 142, टोटल है 438 पोस्ट।
बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन में यहाँ पे देख सकते हो टोटल है 37 post. Brahmaputra board ministry of Jal Shakti के अंतर्गत यहाँ पे बहुत कम पोस्ट हैं, सिविल के लिए दो ही पोस्ट हैं। और साथ ही साथ बात करें C W C central water commission के लिए यहाँ पे 12 पोस्ट हैं और यहाँ पे मैकेनिकल के। और यहाँ पे देख सकते हो अगर सिविल वालों की बात की जाए तो सिविल वालों के लिए 120 पोस्ट हैं, 10 गुना ज़्यादा। यहाँ पे देखो वैकेंसीज वन बाई वन करके हम दिखा रहे हैं। यहाँ पे CPWD की बात करें तो यहाँ पे 121 पोस्ट हैं गाइज। इलेक्ट्रिकल में अच्छी खासी पोस्ट है CPWD में इलेक्ट्रिकल वाले बच्चों के लिए। और साथ ही साथ यहाँ पे जो CPWD में आ, आ, यहाँ पे आप देख सकते हो सिविल वालों के लिए 217 पोस्ट हैं, बहुत अच्छी पोस्ट है। इसके बाद आपका central water power research station में दो, सेंट्रल वाटर इलेक्ट्रिकल की और सिविल वालों की तीन, और नेवल मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में DGQA में यहाँ पे मैकेनिकल की तीन है और इलेक्ट्रिकल की भी तीन है। फराखा बैराज में इलेक्ट्रिकल की दो है, फराखा बैराज में सिविल वालों के लिए भी दो है। तो यहाँ पे इस तरीके से आप देख सकते हो नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पे। और मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज ने अपनी वैकेंसी अभी अनाउंस नहीं किया है, बोला है कि अनाउंस कर दिया जाएगा ड्यू डेट में, मतलब एग्जामिनेशन होने के दौरान। और इसके बाद NTRO का यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे टोटल यहाँ पे छः पोस्ट है। ठीक है गाइज, इसके बाद हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट की जो इस पर्टिकुलर notification में दिए हुए हैं। आप सभी को Age का कैलकुलेशन करना होगा। यहाँ पे देख सकते हो crucial date for age, age कितना दिया हुआ है एक आठ दो हज़ार चौबीस। In accordance with the previous of DOP and T, ये पूरा का पूरा एक पर्टिकुलर जो इनका एग्रीमेंट होता है उसके हिसाब से ये जो नीचे बाइफर्केशन देते हैं उसको समझना है बेसिकली। क्राइटेरिया कब चेक होगा, एक आठ दो हज़ार चौबीस को। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि अगर क्राइटेरिया वगैरह भी नहीं जानना है ना, बहुत सिंपल शब्दों में समझना है कि for the post of which of the age limit is thirty, जिस पोस्ट में तीस वर्षों का मैक्सिमम Age लिमिट है उसमें candidate must have been born not earlier than दो आठ चौरानवे से पहले जन्मा ना हो, दो आठ चौरानवे से पहले ना हो और एक आठ दो हज़ार छः से बाद का ना हो। ये दो क्राइटेरिया इंपॉर्टेंट है। और जिसमें बत्तीस वर्षों का Age का क्राइटेरिया है उसमें दो आठ बानवे, दो आठ बानवे से लेके एक आठ दो हज़ार छः के बीच में जनरल कैंडिडेट जो होंगे उनके लिए Age का क्राइटेरिया है ये। इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो Age रिलैक्सेशन से लेके है, आपको पाँच वर्ष, तीन वर्ष, दस वर्ष इस तरीके से आपको कैटेगरी वाइज Age का रिलैक्सेशन यहाँ पे देखने को मिलता है गाइज। आगे बढ़ें अगर हम क्रूशियल डेट जो कि मैंने बता दिया था Age के लिए एक आठ दो हज़ार चौबीस, जिस पे डेट का कैलकुलेशन होगा, Age का कैलकुलेशन होगा। Exam Pattern की बात करते हैं। बहुत सारे मन बच्चों के मन में एक सवाल था कि सर एग्जामिनेशन पैटर्न क्या फिर से सब्जेक्टिव हो जाएगा क्या? आओ देख लेते हैं। यहाँ पे सी बी टी वन पूरा ऑब्जेक्टिव है, उसी तरीके का पूरा का पूरा पेपर है, general intelligence and reasoning, general awareness जो कि यहाँ पे आपको दिख रहा है, और साथ ही साथ जो पार्ट ए है आपका, इसके साथ पूरा का पूरा सेक्शन आपका जो इंजीनियरिंग का होता है, सिविल वाले बच्चों के लिए सिविल का और इलेक्ट्रिकल वालों के लिए इलेक्ट्रिकल का, मैकेनिकल वालों के लिए मैकेनिकल का, मतलब कुल मिला के पचास, पचास और सौ, दो सौ नंबर का पेपर वन होगा, जिसमें आपका नॉन टेक्निकल पार्ट सौ और टेक्निकल पार्ट सौ, कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। दो घंटे का समय आपको मिलता है, इसमें पूरा डिट्टो सेम है। ठीक, आगे बढ़ें अगर पेपर टू के बारे में जानें तो पेपर टू में भी देख सकते हो कि आपका सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल के लिए यहाँ पे 100 क्वेश्चन तीन तीन नंबर के 300 नंबर का पेपर होता है। यहाँ पे दो घंटे इसके लिए भी आपको अलॉटेड है। यहाँ पे देख सकते हो ऑब्जेक्टिव पेपर है, ऑनलाइन है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है। ये इसमें कंफ्यूज किसी को नहीं होना है, एकदम क्लियर कट रखना है अपने दिमाग में। तो आई होप गाइज आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। अगर आप भी प्रिपरेशन कर रहे हो, तैयारी कर रहे हो इंजीनियरिंग एग्जाम्स की, और स्पेशली बात करूं SSC JE एग्जामिनेशन के लिए, तो आप अड्डा 24/7 एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अपनी पढ़ाई को बहुत ही स्मूथली एग्जामिनेशन तक कंडक्ट कराई जाती है जो, उसको देख सकते हो, लेक्चर्स को देख सकते हो, रिकॉर्डेड वीडियो देख सकते हो, टेस्ट सीरीज दे सकते हो। वो सारे ऑप्शन आपको अड्डा 24/7 एप्लीकेशन पे मिल जाते हैं। अगर आपको रिसेंट नया बैच जो ज्वाइन करना है सिविल इंजीनियरिंग का, आपको फाउंडेशन प्लस बैच मिल जाएगा SSC JE का, जो कि अड्डा 24/7 एप्लीकेशन पे है। इनफैक्ट 29 तारीख से, 29 मार्च से, यानी कि कल से स्टार्ट हो रहा है। जितने भी एस्पिरेंट हैं गाइस, जितने भी एस्पिरेंट हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं, जरूर इनरोल कर लेना। अभी डिस्काउंटेड प्राइस में आपको दिया जा रहा है और डिस्काउंट के लिए आपको कूपन कोड यूज़ करना है Y293, जिससे कि आपको लोवेस्ट प्राइस में मिल जाएगा। थैंक यू सो मच यार, आई होप कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। जितने भी एस्पिरेंट हैं जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, SSC JE एग्जामिनेशन को टारगेट कर रहे हैं, वो अपने टारगेट में और दम लगा के लग जाए, क्योंकि एग्जामिनेशन अब बहुत करीब लग रहे होंगे, आपके पास समय बहुत लिमिटेड बचा हुआ है, फोकस पूरा होना चाहिए आपका एग्जामिनेशन पे। Thank you so much, bye bye, take care.